नगर से लेकर प्रतापगढ़ तक संपूर्ण राजस्थान को कवर करते हैं हम। राजस्थान की हर खबर देखते रहिए D P K news पर।
नमस्कार, D P K news में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हर्ष चौधरी। बुलेटिन की शुरुआत करने से पहले एक नजर बुलेटिन की अहम सुर्खियों पर। अलवर के गोविंदगढ़ में मॉब लिंचिंग मामले में सात आरोपी गिरफ्तार। भाजपा नेता के बयान के बाद सियासत हुई तेज। जोधपुर में एम डी एम ड्रग्स की तस्करी करने वाले दो आरोपियों को किया गिरफ्तार। सलमान ने जहां किया हिरण शिकार, वहां बनकर तैयार हुआ हिरण मंदिर। जल्दी यहां हिरण की मूर्ति स्थापित की जाएगी। और खबरें विस्तार से। अलवर में मॉब लिंचिंग में हुई हत्या मामले में पुलिस ने सात आरोपियों को गिरफ्तार किया। गोविंदगढ़ के पास रामबास में करीब पंद्रह से बीस लोगों ने चिरंजी लाल सैनी नामक व्यक्ति पर लाठी और डंडों से हमला किया था, जिसके इलाज के दौरान जयपुर में मौत हो गई थी। अब इस मामले में सियासत भी गर्मा गई। भाजपा ने सरकार और स्थानीय जनप्रतिनिधियों पर तुष्टीकरण की राजनीति करने के आरोप लगाए हैं। गोविंदगढ़ के रामबास कस्बे का मामला है। चौदह अगस्त सुबह करीब साढ़े चार बजे चिरंजी लाल घर के पास शौच के लिए निकला था, तभी गाड़ियों में भरकर आए कुछ लोगों ने उस पर लाठी डंडों से हमला कर दिया था। जोधपुर से खबर, जहां डांगियावास थाना पुलिस ने एम डी एम ड्रग्स की तस्करी करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया। आरोपियों से अठारह ग्राम ड्रग्स के साथ एक अवैध देसी पिस्टल और दो जिंदा कारतूस भी जब्त किए। आरोपी एम डी एम ड्रग्स जोधपुर में खपाने के लिए लाए थे। थानाधिकारी कन्हैया लाल ने बताया कि मुखबिर से सूचना मिली कि कुछ लोग अवैध हथियार सप्लाई करने के लिए आने वाले हैं। सूचना मिलते ही थाने के नौ पुलिसकर्मियों की टीम तैयार की और बेसलपुर नाके पर चेकिंग की। इस दौरान छेलाराम जाट निवासी पलसानी और जगदीश जाट निवासी पलासनी को रोका। दोनों की तलाशी ली। उनके पास से अठारह ग्राम एम डी एम ड्रग्स, एक पिस्टल और दो जिंदा कारतूस बरामद हुए। जोधपुर जिला पुलिस अधीक्षक ग्रामीण अनिल कयाल ने बताया कि जिला स्पेशल टीम व पुलिस थाने खेड़ापा द्वारा संयुक्त कार्रवाई कर प्रकाश कुमावत निवासी राजगढ़ जिला चित्तौड़गढ़ व खेताराम जाट निवासी सियागों की ढाणी आसंडा जोधपुर को आठ सौ ग्राम अवैध अफीम दूध व अफीम दूध खरीदने के साठ हजार रुपए बरामद किए। वहीं एक मोटरसाइकिल सहित गिरफ्तार किया। वहीं आगे की कार्रवाई जारी है।
खबर जोधपुर से, जहां सलमान खान ने हिरण का शिकार किया था, अब वहां मंदिर बनकर तैयार हो गया। आपने कभी सुना है कि एक हिरण का मंदिर बन रहा है? जी हां, यह मंदिर बन रहा है जोधपुर में, जहां सलमान खान ने हिरण का शिकार किया था। उसी जगह वन्य जीव प्रेमी का मंदिर हिरण हिरण का मंदिर बना रहे हैं और यह मंदिर लगभग तैयार हो चुका है और जल्द ही यहाँ हिरण की मूर्ति स्थापित की जाएगी। और काकाणी में इस हिरण के मंदिर में मूर्ति रखने के लिए तैयार हो चुका है। स्थानीय लोगों ने कड़ी मेहनत के बाद इस पूरे मंदिर को बनवाया और उसका रुपया भी अपने स्तर पर ही जुटाया। यहाँ आसपास रहने वाले लोगों ने पैसा इकट्ठा किया और फिर यह स्मारक बनाया ताकि आने वाली पीढ़ियां इस स्मारक को देखे और अपने कर्तव्य से विचलित ना हो।
हम छोटे थे जब उस समय हिरण शिकार किया सलमान खान ने, उस समय हम गवर्नमेंट की स्कूल है आठवीं तक, उसमें हम पढ़ाई करते थे। तो जब छोटे थे, थे सात आठ साल के थे, जब सुबह को पता चला कि भी यहाँ एक सलमान खान था जो फिल्में बनाता, उसने यहाँ आके शिकार किया। तो शिकार किया, उस समय हम वापस हिरण मारा था, उसमें समाधि दी थी यहाँ इस पे, तो इस पे हम मंदिर बनाना चाहते हैं जो भविष्य में हमारी पीढ़ी याद याद करे धरोहर। इसमें समाज का एक बड़, बहुत बड़ा महत्व है कि भी हम हिरणों की रक्षा करते हैं। बचपन से ही हमने देखा है, हमारे बुजुर्गों ने हमें यही सिखाया कि हम जीव की रक्षा करें। तो उस समय से ही हमें ऐसा बहुत बुरा फीलिंग हुआ कि भी हाँ हमारे यहाँ एरिया में आके जोधपुर के काकानी गांव में आके सलमान खान ने हिरण शिकार किया, तो हमें बहुत बुरा लगा। और इस पे समाधि के ऊपर हिरण के हम एक बहुत बहुत भव्य मंदिर बनाना चाहते हैं, जिससे कि पीढ़ी दर पीढ़ी इसको याद करे और देखती रहे। Thank you. मेरा नाम हनुमान राम।
झालावाड़ जिले के गंगधार उपखंड क्षेत्र की ग्राम पंचायत सुनारी के गांव लूनाखेड़ी में बनी पुलिया पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई, जिसमें सभी मार्ग का संपर्क टूट गया। ग्रामीणों को भारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इस दौरान मौके पर हिंदूवादी नेता लक्ष्मण सिंह लूनाखेड़ा मौके पर पहुंचे और शासन और प्रशासन को इस मामले में अवगत करवाया। इस दौरान गांव के सौभान, छोटू, गबल सिंह, लाल सिंह, जसवंत सिंह आदि ग्रामीण जन यहां मौजूद रहे। सूरतगढ़ में यंग इंडिया के बोल टू प्रवक्ता चयन प्रतियोगिता का आयोजन किया। गंगानगर जिले के विभिन्न क्षेत्रों से युवाओं ने हिस्सा लिया। इस मौके पर प्रदेश प्रवक्ता युवा कांग्रेस राजस्थान शकूर खान और सूरतगढ़ से कांग्रेस प्रत्याशी हनुमान बेल भी उपस्थित रहे। साथ में DPK NEWS से सुभाष चौधरी और विनोद जाखड़ ने जज की भूमिका निभाई और युवा कांग्रेस के इस प्रयास की सराहना भी की है।
तो शकूर जी, आज जैसे आपका सूरतगढ़ दौरा रहा तो किस मुद्दे पर?
जी आज सूरतगढ़ के अंदर श्री गंगानगर जिला है। मैं शकूर खान, प्रदेश प्रवक्ता युवा कांग्रेस राजस्थान। जैसा कि माननीय हमारे राहुल गांधी जी की सोच थी कि क्यों ना गांव तबके ढाणियों से ऐसे वक्ताओं को चुनकर एक मौका दिया जाए, एक प्लेटफॉर्म दिया जाए, तो उसी के तहत यंग इंडिया बोल के आज ये जो प्रतियोगिता हुई है, इसमें श्री गंगानगर ज़िले का ये आयोजन था, जिसमें श्री गंगानगर क्षेत्र के विभिन्न तहसीलों से यहाँ पर लोग आए जिन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की। मैं हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता और हमारे राजस्थान प्रभारी आनंद जाट साहब के आदेशानुसार आज श्री गंगानगर में इस प्रोग्राम को आयोजित किया है। मेरे साथ में DPK NEWS के सुभाष चौधरी जी जो जज पैनल में थे और विनोद जाखड़ जी और हमारे युवा कांग्रेस के युवा साथी ऊर्जावान कार्यकर्ता वकील चौधरी भी थे, मांगी सहारण भी थे। इसके साथ में सूरतगढ़ से कांग्रेस प्रत्याशी हनुमान मील साहब ने भी अपना कीमती समय निकालकर हमें वक्त दिया और हमारे इस आयोजन को सफल बनाया। मैं पुनः आप सभी का तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूं। धन्यवाद।
खबर हनुमानगढ़ से, जहां महिला व बाल विकास विभाग के अंतर्गत टाउन में आंगनबाड़ी केंद्र पैंतीस में खिलौना बैंक का उद्घाटन जिला कलेक्टर नथमल डिडेल ने किया। खिलौनों की व्यवस्था मॉर्निंग वॉक्स ग्रुप के द्वारा की गई। इस अवसर पर अतिथियों द्वारा आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को खिलाने के वितरित किए गए। साथ ही उड़ान योजना के अंतर्गत निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन का वितरण किया। जिला कलेक्टर ने आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को स्वयं आयरन सिरप पिलाई और कार्यक्रम में संबोधित करते हुए जिला कलेक्टर ने कहा कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर खिलौना बैंक की स्थापना करना एक अच्छी शुरुआत है।
सर बता दीजिए आज।
दो आंगनबाड़ी है सब पास पास में है, इसमें का बच्चा इसमें जाते हैं, इसमें का बच्चा इसमें आते हैं।
आज मंगलवार के दिन हमारे शहर की आंगनवाड़ी पैंतीस एन में बहुत ही अच्छा कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें मॉर्निंग वॉकर्स ग्रुप्स के हमारे सम्मानीय सदस्य भी आए, जिन्होंने इस पैंतीस ए की आंगनवाड़ी को खिलौने गिफ्ट किए हैं। क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपील की है कि हमारी प्रत्येक आंगनवाड़ी में एक खिलौना बैंक होना चाहिए, ताकि आंगनवाड़ी आने वाले सभी बच्चे भी खिलौनों के साथ खेल सकें, अच्छी गुणवत्ता के खिलौने देख सकें और उनसे सीखने का उनको मौका मिले। आज मंगलवार के दिन आंगनवाड़ी में जो बच्चे आ रहे हैं, गर्भवती माताएं आएगी, प्रेग्नेंट महिलाएं आ रही है, उनको भी एनीमिया की चेकिंग होकर के एनीमिया मुक्त राजस्थान बनाने का सपना साकार किया जा रहा है। छोटे बच्चों को एनीमिया मुक्ति के लिए सिरप पिलाई जा रही है। बड़े जो लोग हैं, महिलाएं हैं, उनको टैबलेट्स पिंक कलर की और ब्लू कलर की टैबलेट दी जाएगी। तीसरा, आज उड़ान योजना के तहत सैनिटरी नैपकिन का भी वितरण किया गया। माननीय मुख्यमंत्री जी ने महिलाओं में माहवारी के स्वच्छता के प्रबंधन के लेकर के बहुत ही संवेदनशील एक पहल की गई है और हमारे स्कूलों में आने वाली कक्षा छः से बारह तक की बच्चियां और आंगनवाड़ी के सेक्टर में जितने भी चारों कार्य क्षेत्र में महिलाएं हैं, पैंतालीस वर्ष तक की महिलाओं को निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन का वितरण होगा, ताकि प्रत्येक महिला, माता, बेटी, बच्ची जो भी है, जब माहवारी उनको प्रत्येक महीने आती है, मासिक धर्म आता है, तो उस मासिक धर्म का प्रबंधन बहुत अच्छे तरीके से होना चाहिए। इसलिए निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन का वितरण किया जा रहा है, ताकि महिलाओं में किसी भी प्रकार का कॉम्प्लिकेशन नहीं हो, वो बीमार नहीं हो और जो समाज में भ्रांतियां व्याप्त हैं उनको हम दूर कर सकें।
आहोर से खबर, जहां विधानसभा क्षेत्र के गांव कांबा में रायका बाग कॉलोनी में लंपी स्किन रोग से पीड़ित गायों का आहोर विधायक छगन राजपुरोहित ने पशु चिकित्सा टीम को बुलाकर कांबा में पीड़ित गोधन का टीकाकरण करवाया। वह विधायक राजपुरोहित ने भामाशाह जैन समाज आहोर की मदद से लंपी स्किन से पीड़ित गायों के रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए आयुर्वेदिक लड्डू खिलाए। वह इस रोग में मृत गायों को दफनाने के लिए ग्रामीणों से चर्चा कर व्यवस्थित रूप से दफनाने को कहा। इस दौरान धनजी जैन, राजू भाई जैन, प्रकाश जैन आदि ने चिकित्सा टीम से डॉक्टर मुकेश कुमार सहित अनेक ग्रामीणों ने गोभक्त वहां पर मौजूद रही। नई मंडी घड़साना में सभी पार्टियां खुले चुनाव प्रचार में लगी हुई है। वहीं अनिल नायक ने चुनाव को नजरअंदाज करके छोटे भाई इंद्र मेघवाल के साथ हुई घटना पर दो मिनट का शोक जताया और सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित की। जालोर के सिवाना गांव में हुई इंद्र कुमार मेघवाल की एक शिक्षक द्वारा पिटाई के दौरान मौत हो जाना बहुत बड़ी घटना को लेकर अनिल नायक के नेतृत्व में समस्त युवा वर्ग द्वारा अबोध बालक इंद्र कुमार मेघवाल आत्मा शांति के लिए कैंडल मार्च निकाला, जिसमें इंद्र कुमार अमर रहे अमर रहे के नारे लगाए गए। वहीं छैल सिंह को फांसी हो। उत्तर प्रदेश के कुशीनगर से खबर, जहां राजस्थान के जालोर में जातिवादी हैवान अध्यापक छैल सिंह के मटके के पानी को पी लेने पर अनुसूचित जाति की कक्षा तीन के छात्र इंद्र कुमार मेघवाल को इस कदर पीटा कि उसकी मृत्यु हो गई। इस हत्यारे को फांसी की सजा दिलाने की मुहिम को तेज करने के लिए अंबेडकर चौक से शहीद चौक, हाटा, कुशीनगर, उत्तर प्रदेश तक आक्रोश मार्च निकालकर विरोध प्रदर्शन किया और शहीद स्मारक के पास इंद्र कुमार की आत्मा की शांति के लिए श्रद्धांजलि अर्पित की।
राजस्थान के जो इंद्र मेघवाल जी हैं, वो छोटा बालक है, वो स्कूल में एक टीचर द्वारा पानी पीने की वजह से उसको डंडे से इतना पीटा गया कि आज वो मृत अवस्था पर पहुंच गया है। इसी के आंदोलन को लेकर हम लोग कैंडल मार्च निकाले हैं और हमारे सारे समाज के लोग एकत्र होकर साथ देने का काम किए हैं।
जो इंद्र मेघवाल की हत्या हुई है उसके उसके हत्यारे के लिए आप लोग किस दंड का मांग कर रहे हैं?
हम लोग राजस्थान की निकम्मी सरकार को ये बताना चाहते हैं कि उस जो हत्या, जो हमारे भाई की, छोटे भाई की हत्या उस शिक्षक द्वारा हुई है, उसको जल्द से जल्द फांसी देने का काम करें। अगर फांसी नहीं हुई तो उग्र आंदोलन के लिए हम लोग बाध्य होंगे।
इसके आगे आप लोग क्या रणनीति रहेगी?
आगे देखिए, जैसा कि हमारा समाज दबा कुचला समाज है, हम न्याय में विश्वास रखते हैं और हमारा समाज यदि हमको न्याय मिला नहीं मिला तो हम लोग सभी एकत्रित होकर पुनः चाहे कमिश्नरी का घेराव करना हो, चाहे विधानसभा का घेराव करना हो, चाहे नई दिल्ली रामलीला मैदान का घेराव करना हो, हम लोग एक साथ एक साथ चलेंगे, पैदल यात्रा दिल्ली की करेंगे और हम लोग इस आंदोलन को इतना बड़ा आंदोलन बना देंगे कि जिससे निकम्मी सरकार को झुकना पड़ेगा और उस मास्टर के ऊपर उस मास्टर के ऊपर उस निर्दयी मास्टर के ऊपर कार्रवाई करने के लिए बाध्य होना पड़ेगा।
इसी के साथ बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।